Hello dear students, good morning all of you. Let's start today's our class. And today's our topic is singular and plural noun. Okay, आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमने Grammar से लिया है, singular and plural noun. Okay, singular means जब भी हमें किसी one thing, one person, one animal के बारे में अगर बात करना है तो वो होता है सिंगुलर नाउन। और जब कोई पर्सन वन देन मोर, एक से अधिक पर्सन हो, एक से अधिक प्लेस हो, एक से अधिक एनिमल हो, एक से अधिक थिंग्स हो, वन देन मोर, तो वो होता है प्लूरल नाउन। ओके, फिर हम क्या कर देते हैं उसमें S, E S, I E S या वी ई एस ऐड करके उसे प्लूरल में कन्वर्ट कर देते हैं, राइट। लाइक दिस मैंने प्रीवियस क्लास में आपके सिलेबस में आपका जो असाइनमेंट है और आपकी बुक में भी सिंगुलर एंड प्लूरल नाउन्स दिया है, जिसे हमने पहले क्लासेस में किया है, राइट। तो आज मैंने आपको इस Grammar क्लास में singular and plural noun topic लिया है, जिससे आपको बहुत ही अच्छे से क्या करना है, अंडरस्टूड करना है। ओके बेटा, ये इसकी डेफिनेशन है, the noun that names only one person, place, animal और thing is called singular noun. <coughs> Means one person, one place, one animal, one thing के बारे में जो भी हम बात करते हैं तो उसे क्या बोला जाता है, singular noun. And one then more person, place, animal और थिंग, तो उसे कहा जाता है प्लूरल नाउन। ओके, अब इसमें सिंगुलर एंड प्लूरल नाउन को आपको समझने के लिए या बनाने के लिए आपको ये रूल्स रिमेम्बर होने चाहिए। ओके, ये रूल्स रिमेम्बर होने चाहिए। यहाँ पर फोर रूल्स दिए हैं। Rule first, add S to the singular noun. Add S to the singular noun means generally हम क्या करते हैं, जब हमें सिंगुलर से प्लूरल में कन्वर्ट करना होता है, लाइक दिस यहाँ पर दिया है window. Window means one window, okay, but अगर वन देन मोर विंडो है, एक से अधिक विंडो एक साथ है, तो हम क्या बोलेंगे उसे, विंडो ही बोलेंगे क्या? नो no. उसमें हम जनरली क्या ऐड कर देते हैं? एस ऐड कर देते हैं और वो हो जाता है विंडोज। ओके, विंडो मीन्स खिड़की, विंडोज मीन्स खिड़कियाँ। वन then more window, एक से अधिक विंडो। ओके, और ऐसे ही नेक्स्ट है photo. Photo means one photo. अब वन then more photo है तो क्या बोला जाएगा इसे? फोटोज, इसमें एस लग जाएगा। अब नेक्स्ट मैं आपको एग्जाम्पल बताऊँ, like this table, T A B L E table. Table बोला तो वन टेबल। ओके, अब वन then more table है तो क्या बोलेंगे इसे? Tables, T A B L E है ओनली, इसमें हम एस ऐड कर देंगे तो ये प्लूरल में कन्वर्ट हो जाएगा, राइट। ऐसे ही डोर है तो डोर्स, राइट। पेंसिल है तो पेंसिल्स, पेन है तो पेन्स। तो अकॉर्डिंग टू रूल वन हमें नॉर्मली जब किसी भी सिंगुलर नाउन में को प्लूरल नाउन में कन्वर्ट करना होता है तो हम उसमें एस ऐड करके उसे प्लूरल में कन्वर्ट कर देते हैं। ओके, ये था आपका rule one. Then next is rule two. Rule two, rule two है add, add E S to singular noun that ends in C H. देखिए रेड कलर से कुछ लेटर्स यहाँ हाईलाइट किए हैं, C H, S H, double X, double S, X and some that end in O. Okay, अब जो रूल टू है इसके अकॉर्डिंग हम सिंगुलर को प्लूरल में कन्वर्ट करने के लिए उसमें ई एस ऐड करते हैं। तो नॉर्मली तो रूल फर्स्ट में क्या बोला कि हम एस ऐड करके उसे प्लूरल में कन्वर्ट करते हैं, राइट। अब रूल टू है कि सम सिंगुलर नाउन ऐसे है जिसमें हमें ई एस ऐड करके उसे प्लूरल में कन्वर्ट करना होता है। तो अब आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि आपको किसमें एस लगाना है और किसमें ई एस लगाना है? तो देखिए ई एस लगाने के लिए क्या रूल है कि जब भी किसी वर्ड के एंड में, एंड में मीन्स लास्ट में, जब भी किसी वर्ड के एंड में सी एच, देखिए जैसे यहाँ सी एच है, S H, double S, X and some word के एंड में ओ हो, तो उसे प्लूरल में कन्वर्ट करते टाइम उसमें ई एस ऐड किया जाता है। ओके, लाइक दिस यहाँ पर देखिए आप, फर्स्ट वर्ड है bench, B E N C H, bench. Okay, अब आप बेंच वर्ड को केयरफुली जब आप देखेंगे तो इसमें देखिए कि जो लास्ट वाले लेटर है वो क्या है, इसमें सी एच है। तो अकॉर्डिंग टू रूल टू जब भी किसी वर्ड के एंड में C H, S H, double S, X या फिर ओ हो तो उसमें क्या ऐड किया जाता है, प्लूरल में कन्वर्ट करते टाइम ई एस ऐड कर देते हैं। तो बेंच का प्लूरल होगा बेंचेस। सी एच के बाद क्या ऐड कर दिया हमने, ई एस। ऐसे ही अब एस एच वाला, जिस भी वर्ड के एंड में एस एच है तो उसमें भी ई एस ऐड करना है। डबल एक्स, डबल एस है तो ई एस ऐड करना है। लास्ट में एक्स है तो ई एस ऐड करना है। और जो सम वर्ड ऐसे होते हैं जिनके लास्ट में ओ होता है उसमें भी ई एस ऐड किया जाता है। बट नॉट नेसेसरी कि हर जिस भी वर्ड के एंड में वो आए उसमें ई एस ही ऐड करे, because देखिए यहाँ पर जस्ट बिफोर फोटो, फोटो के लास्ट में भी ओ है, बट हमने इसमें ई एस ऐड किया है क्या? नो, हमने तो इसमें एस ऐड किया है। तो जो ओ वाला रूल है वो कुछ ही वर्ड्स में काम करता है। Okay, then next rule third, rule third, third rule क्या है? Words that end in Y change the Y into I plus E S. Means अब रूल थर्ड के अकॉर्डिंग, रूल थ्री के अकॉर्डिंग हमें क्या करना है, जब भी किसी वर्ड के एंड में वाई है, किसी, किसी भी वर्ड के एंड में, एंड में मीन्स ऑलवेज रिमेंबर रखना है आपको लास्ट में, वर्ड के लास्ट में। ओके, जैसे यहाँ पर बेबी है तो बेबी के लास्ट वाला लेटर क्या है, बेबी का वाई। तो जब भी किसी वर्ड के एंड में वाई हो, वाई हो तो उस वाई को रिमूव करके क्या ऐड कर देना है, आई ई एस।
Okay, Y को रिमूव करना है, रिमूव करना है मीन्स वहाँ से हटा देना है। लाइक this यहाँ पर है baby, B A B Y baby. जब हम इसे प्लूरल में कन्वर्ट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, लास्ट का वाई रिमूव हो जाएगा, means B A B. Y आएगा क्या? नो, because Y को क्या करना है, हमें रिमूव कर देना है, वहाँ से हटा देना है। और इस वाई के प्लेस पे हमें क्या ऐड करना है, I E S, babies. Okay, then Y वाले को नेक्स्ट एग्जाम्पल से अंडरस्टूड करेंगे, story, S T O R Y, story. अब इस वर्ड में भी देखिए लास्ट का लेटर क्या है, वाई है, तो वाई को रिमूव कर देंगे और यहाँ पर S T O R, R तक एज it is रहेगा, वाई को रिमूव कर दिया मीन्स हटा दिया। अब इसके प्लेस पे क्या ऐड करेंगे, आई ई एस। ओके, ये अंडरस्टूड हुआ आपको? It's very simple, आपको कुछ नहीं करना है, बस जिस भी वर्ड के एंड में आपको वाई दिखे जनरली तो आपको उसे रिमूव कर देना है, मीन्स उस वाई को हटा देना है और उसके प्लेस पे आई ई एस उसी वर्ड के आगे ऐड कर देना है। ओके बेटा, इतना अंडरस्टूड है आपको? Then after next rule four, rule four and rule four है words that end in F और F E, change the F और F E to V E S.
अब रूल फोर्थ है कि जब भी किसी वर्ड के एंड में एफ या एफ ई हो,
ये देखिए क्या हो, एफ या एफ ई हो, तो हमें क्या करना है, उसे प्लूरल में कन्वर्ट करते टाइम इस ये एफ या एफ ई को रिमूव कर देना है और इसके प्लेस पे हमें वी ई एस ऐड करना है प्लूरल में कन्वर्ट करते टाइम।
ओके, लाइक this यहाँ पर देखिए सेल्फ, क्या दिया है? Chef, S H E L F. तो अब इसका लास्ट लेटर क्या है? अभी देखिए इस वर्ड को केयरफुली, लास्ट लेटर है इसका एफ। तो अकॉर्डिंग टू रूल क्या करेंगे, हम इस एफ को रिमूव कर देंगे, मीन्स यहाँ से हटा देंगे और इसके प्लेस पे एल तक तो एज it is right करेंगे, एफ को हमने रिमूव कर दिया। अब इसके प्लेस पे हम वी ई एस ऐड कर देंगे। ओके, ऐसे ही नेक्स्ट वर्ड है wife, W I F E wife. तो हम इस वाइफ को प्लूरल में कन्वर्ट करते टाइम इसमें भी लास्ट का ही लेटर देखना है हमें। तो लास्ट का लेटर क्या है? F E. According to rule हमें एफ ई को रिमूव करना है और इसके प्लेस पे वी ई एस ऐड कर देना है। ओके, तो आपको इतना रिमेंबर रखना है बेटा। वाई को रिमूव करके इसके प्लेस पे आई ई एस, एफ और एफ ई को रिमूव करके इसके प्लेस पे वी ई एस, एंड जिस वर्ड के एंड में C H S H double S X and O हो तो उसमें ई एस ऐड करना है। इन वर्ड को रिमूव नहीं करना है, हटाना नहीं है। इसी के जस्ट बिफोर क्या कर देना है हमें, सॉरी इसी के जस्ट आफ्टर आपको ई एस ऐड कर देना है। E S, E S, E S, E S, E S. Okay, तो ये थे आपके फोर रूल्स। आपको इन फोर रूल्स को रिमेम्बर रखना है, तभी जाकर आप क्या करेंगे, इजीली आप किसी भी वर्ड का जिसका भी आपको अगर सिंगुलर में से प्लूरल में कन्वर्ट करने आया तो आप इजीली क्या कर सकते हैं, उसे कन्वर्ट कर सकते हैं। अब इसके अलावा भी क्या होते हैं, कुछ इरेगुलर नाउन्स होते हैं। ओके, इसके बारे में मैं आपको बता देती। एट फर्स्ट आपको क्या करना है, fill in the blanks with the plural of the words in brackets. Okay, यहाँ पर जो ये वर्ड्स दिए हैं ब्रैकेट में, इन वर्ड्स के प्लूरल आपको राइट करने हैं।
तो ये आपका होमवर्क है। क्या है आपका होमवर्क? यहाँ राइट करेंगे H W, today's date, and at first आपको ये क्वेश्चन राइट करना है। Then after यहाँ से ये पिक्चर सॉल्व नहीं करनी है, ओके, because picture तो आप अपनी नोटबुक में ड्रॉ नहीं कर पाएंगे। ओनली आपको ये 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 ये क्वेश्चंस अपनी नोटबुक में सॉल्व करने हैं। ओके, लाइक this first है अ बास्केट ऑफ। अब यहाँ पर देखिए ब्रैकेट में दिया है मैंगो, तो हमें क्या करना है, मैंगो को प्लूरल में कन्वर्ट करना है। ओके, तो मैंगो का अब आपको जब भी कोई सिंगुलर नाउन सॉल्व करना है तो एट फर्स्ट आपको उस वर्ड का लास्ट लेटर देखना है। सभी में क्या करना है, लास्ट लेटर देखना है। ओके, तो मैंगो का लास्ट लेटर है ओ, तो according to rule two, rule two के अकॉर्डिंग जिस भी वर्ड के एंड में ओ हो तो क्या ऐड करना है हमें, ई एस। तो यहाँ पर मैंगो का प्लूरल होगा mangoes. Next second, a litter of puppy. Puppy singular है, पपी मीन्स वन पपी, जो डॉगी का बेबी होता है उसे बोला जाता है पपी, है ना। तो पपी मीन्स वन पपी। अब इसे प्लूरल में कन्वर्ट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, अब इस वर्ड को केयरफुली देखिए आप, क्या है spelling, P U double P Y. Last letter क्या है, वाई है। तो अकॉर्डिंग टू रूल हमें क्या करना है, वाई को रिमूव कर देना है। तो पी यू डबल पी और वाई को रिमूव करके इसके प्लेस पे I E S, puppies. Okay, then है a gang of thief. Thief means होता है चोर। अब यहाँ पर देखिए थीफ का लास्ट लेटर है एफ, तो अकॉर्डिंग टू रूल 4 एफ और एफ ही हो तो इसे रिमूव करके वी ई एस ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर एफ को रिमूव कर देंगे तो T H I E, F को रिमूव कर दिया। अब इसके प्लेस पे राइट करेंगे V E S. Okay, thieves means one then more thief, एक से अधिक चोर।
Then fourth, a box of match. अब इसका लास्ट लेटर क्या है? सी एच है। तो अकॉर्डिंग टू रूल टू जिस भी वर्ड के एंड में C H double S X S H हो तो हम उसमें प्लूरल में कन्वर्ट करते टाइम क्या करते हैं? M A T C H पूरा वर्ड राइट करेंगे और इसके बाद ई एस ऐड कर देंगे। ओके, आप राइट करते चलिएगा साथ में। Then a bunch of grape, तो ग्रैप का क्या हो जाता है? ग्रैप्स, एस ऐड कर देंगे। Then glass, last क्या है? सिक्स नंबर ग्लास। ग्लास के लास्ट टू लेटर है G L A double S, double S है तो हमें ई एस ऐड करना होगा, तो G L A double S E S, glasses. Okay, then a pile of box, according to rule two जब भी किसी वर्ड के एंड में एक्स हो तो उसमें भी ई एस ऐड करना है, right. And eight number a pack of wolf, wolf का लास्ट लेटर एफ है तो एफ को रिमूव कर देंगे तो ये हो जाएगा ऑल्स, वी ई एस ऐड कर देंगे, राइट। तो ये हो गए आपके singular and plural nouns. Okay बेटा, आपको केयरफुली इस क्लास को सुनना है और मैंने जो भी रूल्स आपको बताए हैं, जो भी वर्ड आपको रिमेंबर रखने बोला है वो आपको रिमेंबर रखना है। Okay, that is all for today, thank you. आप चाहे तो ये रूल्स अपनी नोटबुक में राइट करके रख सकते हैं, ये फोर रूल और इसका definition and singular and plural noun के ये फोर रूल्स आप चाहे तो अपनी नोटबुक में राइट करके रख सकते हैं कि इनकेस आप भूल जाए तो आप नोटबुक से देखकर इसे समझ लें। ओके।